कुकिंग पूजा में आपका तही दिल से स्वागत है आज मैं आलू मटर की सबजी और मीनी कचोड़ी बनार इसके लिए आलू और मटर ले इसे दो तीन सीटी दे के उबाल ले अब हम मिक्सेजर में जीरा डालेंगे अद्रक और हरी मिर्ची और टमाटर ये बीना प्याज ल बना के जरू ट्राई करें अब हम थोड़ा सा पानी देके इसका फाइन पेश्ट बना लेंगे कड़ाई में तेल गरम करें इसमें राई और सुखी लाल मिर्ची का तड़का दें इसमें थोड़ी सी हींग अब हम पीसेवे टमाटर को इसमें डाल देंगे अब हम इसमें सुखी मसाले डालेंगे कस्मीरी लाल मिर्ची एक चमच थोड़ी सी हल्दी आधी चमच स्वाधनु साधना मक धन्या पाउडर देड़ चमच वन एंड हाप अब इसे अच्छे से मिक्स कर दें और इसे जब तक इसमें खुजबू ना आने लग जाए तब तक इसे फ्राई करें जब यह अच्छे से तो इस तेल छोड़ देगा जब तक अब हम इसमें आलू मतर उबले में डालेंगे मतर को मैंने 1 सीटी में अबाला था और आलू को 3 सीटी में अबाल के अच्छे से कटिंग कर देशे और इस ग्रेवी में डाल के इसे अच्छे से फ्राई करें ये सबजी खाने में काफी यम्मी है अब इसमें हम थोड़े से धनिया के पत्ते डालेंगे पत्ति डाल के अच्छे से मिक्स कर दें आप चाय तो इसे सुखा भी खा सकते हैं अब इसमें हम ग्रेवी डालेंगे इसे धक के 10 मिट के लिए पकने के लिए दें अब ये सबजी हमारी रेड़ी है अब हम मीनी कचोड़ी के लिए आटा लगाएंगे इसके लिए मैदा ले च एक चमच चीनी थोड़ा सा काला जीरा जीसे मंग्रेला भी बोलते हैं इसमें थोड़ा सा अजवाइन एक चमच इसमें सूद घी और थुबसा पानी देखे इसे अच्छे से डो बना ले इसका और सक ताटा गून्त ले इसके पेड़िया बना ले छोटी छोटी लोईयां पूरी बेल ले इतर एडम मीनी छोटी छोटी पूरी बेलना है गढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रखे अब सारी पूरी को हम थाली रेडी है, पसंद आए तो लाइक, सस्क्राइब, सेयर करें, यह काफी यम्मी है, एक बाद जरूर बना के इसे ट्राई करें, आलू मटर यह पूरी, धनिया की चटनी, पत्ता गोबी की सबजी, आलू का भुजी, आलू मटर की सबजी,